अधिया वाला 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 वीडियो आपको पहले देख के आने वही बात है कि जब आपको नए टॉपिक स्टार्ट कर रहे तो उसे पहले वाला जो वीडियो सेरीज का वो देख यह तब ही आपको समझेगा देख्या सबस्क्राइब कर दाद। सब्सक्राइब करने वाले एक सिफ्थ को हम कर चुके हैं बैथोग्रोमिक सिफ्थ एंड और सब्सक्राइब से थोड़ा सब्सक्राइब करने का त्राइब सब्सक्राइब करने में तविक्ष जा वोगी तरह तरह में पीछे तरह की कि तरह मुझा है ने मुझाएब ब्लू की तरब आहें that means यह एदि यह दि गैपलेंथ कम होती है तो हम कौने क्लर की तरफ आहें ब्लू कलर की तरफ आहें that's why hypsochromic shift is also called as blue shift if we're talking about bethochromic shift bethochromic shift में क्या होते लैμक्दा maximum की value increase कर रही होती है lambda maximum की value increase कर रही है that means we are moving towards red color that's why bethochromic shift is also known as सिर्टेस्ट समझ जाया कि क्यों हम इसे स्ट्ष एंग राएं नहीं बोला कि भात कर नहीं बात कर एक ऑप्सक्रामिक सिफ्ट में अल्ग ऊपॉसित करवा फ्लफ कि रिट यह इस वाए मुद्न अम्हपण हम पता होता प्रया कि इसन दॉदि Lunch कि यहां से हम absorbance in lambda maximum के बीच में graph है वो यहां से draw करते हैं और इस graph में जो signal आया है वो अपनी actual position से थोड़ा सा higher wavelength में shift कर जाता है this is called as bathochromic shift इस बार hypsochromic shift में क्या होना है bathochromic shift में आगे गया है that when shift so chromic shift में कहां प्याएगा पीछे की तरफ आएगा बाकी सारे चीजे सेम रहेंगी इस बार क्या होना है कि यह जो लैंडा maximum की value है यह lower wavelength की तरफ यहां से shift कर जाती पहले वाले में longer की तरफ गई थी ठीकिए पहले वाले में longer wavelength की तरफ लेम्डा मक्सिमम की वैल्यू गोई इस बार लोवर वैबलेंद की तरफ कम वैबलेंद की तरफ लेम्डा मक्सिमम की वैल्यू है वह आ जाती है होता क्यों हरी सीज़ के पिखे का हमने काईश होता है मैं इस चीज के पीषी का तो रिजन वह होता है रहिए जब कॉन्जूगेशन होता है जब क्सूर्द कि एंक्रीश होता है तो लाम्डा मैक्सिमम इंक्रीश होता है ठीक है कोई ऐसा फैटर जो कि Conjugation को Decrease कर दे तो लैंडा maximum also will be Decreases Lambda maximum क्या करेगा Decrease करेगा That is the reason ठीक है That is the reason behind blue shift red shift का reason क्या होता है Conjugation increase करेगा Lambda maximum increase करेगा बट blue shift में Conjugation Decrease कर जाता है तो Lambda maximum automatically will be Decreases तो यह होता है यहां से concept अब ऐसा क्यों होता है कि Conjugation क्यों Decrease करेगा Point wise हम चल रहे हैं First thing हमने देखा कि Blue shift क्या होता है Second thing हमने देखा कि Blue shift में Lambda maximum की वाले को कम होती है Reason क्या होता है Because of removal of Conjugation Decreation Conjugation Decreation Conjugation Decreation Conjugation ऐसा क्यों होगा कौन से ऐसे reasons आएंगे कौन से factors आएंगे जिसकी वाज़े से Conjugation Decreation होने वाला है तो वह क्या होगा Electron Withdrawing Group कोई ऐसा substrate जिसका Electron Withdrawing Nature होता है कोई ऐसा substrate जिसका Electron Withdrawing Nature होता है तो वह क्या करेंगा Conjugation Decrease करेंगा Example हमने लिखा हुआ आगे माँ आपको explain करेंगी तो कोई भी ऐसा factor जो कि Electrons को विड्रो करेंगा Electrons को पूल करेंगा ठीक है सॉरी हां Electrons को पूल करेंगा Electrons को खीचेगा तो क्या करेंगा Conjugation को Decrease करेंगा Conjugation यदि Decrease होगा तो Lambda Maximum वह ओटोमाटिकली Decrease हो जाएगा क्योंकि इन दोनों की बीच का relationship पूल कि में का ठीक हो जाएगा अब हम आपने with a theoretical aspect पर हमें लिखा हुआ है और हम अबिच्छल माक्सिमा के सबने लिखा हुआ है सबसे है फर्स्सट प्यूंट है तो यहां से कि भी और सबसे पॉंट है तो यहां से देखे क्या होगा, यह जो लैंडा मैक्सिमम की वैली है, यह थोड़ा सा पीछे की तरफ सिप्ट होगा, यहां से खेल भी तरफ उभा, यह थोड़ा सिप्ट होगा, और भी पुछा जा सकता है, तो यह थोड़ा सकता है, तो यह थोड़ा, यह थोड़ा सकता है, तो यदि आपसे यह वाला पुछा जाता है तो इसमें आपको all four shift हम वो explain करनी है bethochromic shift, hypsochromic shift and upcoming two shifts हैं जो भी बची हुई है hypochromic and hyperchromic shift चारो shift हम वो आपको explain करनी पड़ेंगी और यदि individually पूछा जाता है then तो आपको जो पूछा गया आप उसी पर बार में explanation हो आपको करना होता है that's it, अब यहां से देखिए let's move on the second point blue shift causes because of presence of any electron withdrawing groups at substratant or by the change in solvent change in solvent नहीं दिखा यह भी यहां से होता है or by the change in solvent change in solvent The problem is which is plant the count electron What Add this being मैंने EWG लिखा EWG stands for electron withdrawing group ठीक है ERG stands for electron releasing group similarly EWG stands for electron withdrawing group electron withdrawing group remove the conjugation that means conjugation decreases as conjugation decreases lambda maximum also will be decreases अब यहां से यह जो point है यह important हमने यह चीज तो बहुत दी कि क्यों होता है ठीक है क्यों होता है क्योंकि जब यहां पे कोई कोई electron withdrawing group या फिर हम solvent में change करते हैं तो यहां से हो जाता पर ऐसा क्यों होता है solvent को change करने से यहां से ऐसा कौन सा factor लगता है कि यहां से conjugation sorry यहां से blue shift हो जाता है तो यह क्या करते हैं यह conjugation को decrease कर देते हैं conjugation को decrease करें तो lambda maximum automatically will be decreases now हमने यहां से example रखा है example में हमने यहां से क्या किया है simple simple सी चीज हमने लिया हुआ acidic medium हमने क्या क्या change in solvent किया हमने acidic medium में किसी पी central compound को डाल लिया अब देखें फर्स्ट और हमने क्या रखा था अनिलीन रखा था अनिलीन के लिए लामडा मक्सिमम की वाल्यू आप यू ओल नो वारेवर विए और अरेडी डिस्कॉस्ट आवाओ अनिलीन यह लामडा मक्समम होती है 280 नामेटर होती है 280 नामेटर होने का रिजन क्या है वेखे हमने बैंजीन के बारे में डिस्कॉस्ट किया था था बैंजीन के लिए लामडा मक्सिमम की वाल्यू वह वह कितनी थी 255 नामेटर थी 255 नामेटर थी अब बैंजीन इस क्रोमोफोर बैंजीन हो क्या होता है क्रोमोफोर होता है बट यहां पर यह जो ns2 लगा है, this one is oxochrome, this one is oxochrome, oxochrome का तो काम ही क्या होता है, to increase the value of lambda maximum, oxochrome का तो यही काम होता है, और कैसे करता है, by increasing conjugation, यह जो non pair of electron है, यहां से conjugation में रहेगा, यहां से ज्यादा होगा, and as the deloculization of pi electrons will be more, so lambda maximum also will be more, यहां से समझ आती है, अब हम क्या कर रहे है, अब हम यह जो aniline है, इसे डाल देते है, acidic medium है, चली हम इसे डाल देते है, acidic medium है, and we all know that, कि aniline का nature कैसा होता है, basic nature होता है, we know that it is weak base, थीक है, weak base होता है, क्यों होता है, base क्या हो होता है, जो कि lactron's provide करा है, जो कि lactron's provide करा है, that has tendency to donate the lactron's वही होता है, लेकिन यहां पे जो long pair of lactron होता है, वो because of participate in the conjugation, easily available नहीं होता है, ठीक, easily available नहीं होता है, that's why aniline is a weak base, but still it's base, ठीक है, है तो base ही न, यह चीज तो है, अब हम क्या करेंगे, AC dish में डाल रहे हैं, acidic medium में इसे रख लिया, जैसे AC dish medium में रखेंगे, तो जो long pair है, इस प्रैटा है, कौन करेगा, as positive करेगा, यह तो lactron's का भूखा ह बैठा रहता है, इसे तो lactron's चाहिए होता है, अब यह सीधा कहां बैटा है, यह जाएगा, NS2 पे, ठीक है, कहां भी जाएगा, NS2 पे जाएगा, NS2 के long pair के साथ में यह जुड़के, and बनाएगा, NS3 positive, और इसका counter ion कौन रहने वाला है, that is CR negative, ठीक है, जो किसको balance करेगा, जो क हाँ पे से लगया, उसे जिसने ले लिया, जिससे की इसका bond बन गया, अब यदि हम बात करें, conjugation की, तो positive charge, देखे, positive charge क्या, यहां पे इलक्रोंस देगा, नहीं देगा, यह तो बल्की उल्टा खीजेगा, इलक्रोंस को, ठीक है, यह तो क्या करेगा, इलक्रोंस को विड्र negativity, in compared to carbon, so that it will pull the electron, it will pull the electron, यह तो अपने करफ खीजेगा, क्यों की एक तो इसकी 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 ब्रेक करेगा, जिसके लिए जो lambda maximum की value हो, वो भी decrease हो जाएगी, and that will be 265 nanometer, यदि हम बात करने, प्योर एनलें की तो यह तो 280 nanometer था, जैसे हमने इसका medium change किया, जैसे हमने इसका solvent change किया, हमने acidic medium में इसे रखा, तो इसकी value हो बोड़ी कर गई, और यह कितनी हो गई, 265 nanometer हो गई, ठीक है, यह अलग-अलग compounds के लिए, अलग-अलग values हो सकती है यह चीज आपको बता है, बहुत ही अच्छे से, this effect is called as blue shift, this effect is called as hypsochromic shift, hope so you understand very well about the hypsochromic shift of blue shift, यहाँ पे मैंने यहाँ पे signal भी बना के दिखाया है कि absorbance और lambda maximum के बीची में ग्राफ बनाते हैं, तो यह जो solid line है, this is the actual position of the, this is the actual position of the lambda maximum, and यह जो dash-dash line है, total line है, यह क्या blue shift है ठीक है, this is blue shift, तो यह होता है आपका hypsochromic shift, now in this, इस वाले video का हम यहीं बे समग करते हैं, and next video है, वो आपका होने वाला है, उस वाले video में हम जो remaining two shifts है, दोनों के बारे में discussion कर देंगे, क्योंकि दोनों में छोटा ही बचा है, and our topic के साथ में आप familiar हो चुके है, and जो most of factors हैं वो मैं इन ही दोनों वीडियो में explain कर चुकी हूँ, तो, sorry, कर चुकी हूँ, तो जो आगे का video होने वाला है, उस में जिस्ट आपको hyperchromic shift and hypochromic shift के बारे में पढ़ना है, क्योंकि जितने भी additional factors होते हैं, वो सारे के सारे explain कर चुकी हूँ, तो आप यह दोनों वीडियो द देखरे हैं, effect of, effect of substrate trans, इसके बाद हम देखेंगे effect of conjugation and then हम चलेंगे, वुडवाड-फाइजर रूल पे, that is most important topic of UV visible spectroscopy, और वहां से question पूछी ही, पूछी जाते हैं, तो जल्दी से complete करेंगे and hope so, आपको समझ जा रहा होगा, यदी समझ जा रहा है, so tell me in the comments section and आज के वीड उसक्रें तो पॉर्च याले गईते